हेलो एवरीवन, मैं शिल्पा, Shilpa Cooking Food में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ गाजर के हलवे की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है, ना गाजर को घिसना, ना कद्दूकस करना, ना चाशनी बनाना, ना खोआ, ना मावा, कुछ भी नहीं ज़रूरत है। बहुत आसान, बहुत इजी तरीके से इसे बनाएंगे और रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गाजर। तो यहाँ मैं ली हूँ आधा केजी गाजर। इसे मैं अच्छे से धो के, छील के और इसे मैं देखिए ऐसे शेप में मैं काट के रेडी कर ली हूँ। आप चाहें तो इसे लंबे लंबे में भी काट सकते हैं और आप चाहें तो गोल काट सकते हैं। तो मैं गोल गोल काट के ले ली हूँ। अब यहाँ लेंगे हम एक कूकर। कूकर गर्म हो गया है, इसके अंदर डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच घी। घी को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो ये देखिए घी एकदम अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो काट के रखे थे गाजर, उसको ऐड कर देंगे। ऐसे हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए हम बढ़िया से इसे मिला लेंगे। उसके बाद हम इसे दो मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे, खुला ही। कूकर को बंद ना करें तुरंत, इसे हम खुला ही दो मिनट तक ऐसे भून लेंगे गाजर को, ताकि जो भी घी का फ्लेवर है ना वो गाजर में एकदम बढ़िया से आ जाए। ये दो मिनट हो चुका है। अब हम कूकर को कर देंगे बंद। इसमें हम दो सीटी लगने देंगे। तो यहाँ देखिए दो सीटी लगने के बाद गाजर एकदम अच्छे से गल गई है। ये देखिए अब इसे हम स्पैचुला या फिर कड़छी जो भी है आप उससे ऐसे इसको मैश कर लीजिए। ये देखिए इसे हम एकदम अच्छे से मैश कर देंगे। ये मैश हो चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे आधा लीटर दूध। आधा केजी गाजर था तो इसके अंदर ऐड करेंगे आधा लीटर दूध। अब हम दूध में ही अच्छे से गाजर को मैश करेंगे ताकि एकदम बढ़िया से गाजर मैश हो जाए। इसे हम चलाते हुए तीन से चार मिनट अच्छे से हम मैश करेंगे। उसके बाद हम दूध को एकदम अच्छे से हम पकने देंगे। गाजर के साथ में ही दूध को हम गाढ़ा करेंगे। बस ये देखिए थोड़ा सा ये गाढ़ा हो गया है और इसे चलाते हुए कम से कम तीन से चार मिनट हो गया है। ये देखिए एकदम से गाढ़ा दूध हो गया है और गाजर भी अच्छे से मैश हो गया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट में मैं ली हूँ काजू, बादाम और किशमिश। इसे हम एकदम बढ़िया से मिला देंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक कटोरी चीनी, मतलब आधा पाव चीनी हम इसमें डाल देंगे। अब इसे भी हम एकदम अच्छे से मिला देंगे। चीनी को भी चीनी को हम अच्छे से गाजर में मेल्ट होने देंगे। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब इसके अंदर हम फ्लेवर के लिए डाल देंगे इलायची पाउडर। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाली हूँ। अब इसे हम एकदम बढ़िया से मिलाएंगे और जो ये इसमें एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है ना उसको हम एकदम बढ़िया से सुखा देंगे ताकि गाजर में टेस्ट एकदम बढ़िया आया है। और जब पानी रहेगा तो वो थोड़ा सा चिपचिपा रहेगा। तो बस अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद और ये देखिए गाजर का हलवा बनके रेडी हो गया है।
अब चलते हैं हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, कितना टेस्टी लग रहा है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।